WhatsApp जासूसी कांड को लेकर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी ने bjp पर निशाना साध दिया है। उन्होंने कहा है कि ऐसा लगता है कि जैसे राजनीति स्वार्थ के लिए जासूसी हो रही हो। बता दें कि व्हाट्सएप जासूसी मामले में कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर बड़ा आरोप लगाया था। पार्टी का कहना था कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को भी व्हाट्सएप की तरफ से एक मैसेज मिला था। ये संदेश व्हाट्सएप ने उन सभी लोगों को भेजे थे जिनके फोन हैक हुए थे। पार्टी का कहना है कि सरकार ने अभी तक जासूसी करने से आधिकारिक तौर पर इनकार नहीं किया, इसलिए सरकार को जवाब देना चाहिए।
स्नूपिंग एक लोकतांत्रिक देश में जहाँ प्रजातंत्र हो, जहाँ निजता का अधिकार हो, वहाँ राजनैतिक दलों के जो विरोधी हों उनके नेताओं पर जासूसी करना बिना उनकी सहमत के, जब तक कोई ऐसा प्रकरण ना हो जिसमें सरकार दृढ़ता से ये कह सके हम करा रहे हैं, तो ये तो लगता है जैसे एक राजनीतिक स्वार्थ के लिए किया गया है। किसकी स्नूपिंग हो रही है, किसकी नहीं हो रही है, ये मैं नहीं जानता। ममता बनर्जी का बयान मैंने सुना है, पर यह सच है कि स्नूपिंग में जो इस्तेमाल किया जा रहा है सॉफ्टवेयर, वो इजराइल का, और इजराइल की दोस्ती, इजराइल की निकटता भारतीय जनता पार्टी से और भाजपा सरकार से जग जाहिर है।